Radhe Radhe everyone, how are you all? I hope that you all are fine and doing well. Welcome to my another new cooking blog. आज मैं फिर से हाजिर हो गई हूँ एक healthy tasty and colourful recipe लेके। विंटर्स है तो मैं कोशिश करूँगी कि कम पानी को टच किए हम ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टी खाना कैसे बना पाएँ। तो आज मैं पनीर की एक डिश बनाऊँगी, एक मशरूम की डिश और जीरा राइस। तो राइस बनाने के लिए सबसे पहला स्टेप आपको ये करना है कि उसे पाँच से छः बार अच्छे से धोकर आधे घंटे के लिए भिगो कर रख देना है। जब तक राइस अच्छे से सोक नहीं होंगे तब तक हमारी रेसिपी अच्छे से बनेगी नहीं। और यहाँ मशरूम को मैंने दो मिनट के लिए बॉईल कर लिया है और मैं इसके एक्सेस वाटर को स्ट्रेन करके धो लूँगी दो बार और उसके बाद फिर मैं इसे यूज़ करूँगी। तो मशरूम मेरा रेडी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कैप्सिकम। कैप्सिकम को मैंने रफली चॉप किया है। विंटर्स है तो मैं कोशिश कर रही थी कि बहुत ज़्यादा फाइनली चॉप ना करूँ, क्योंकि ठंड में इतना ज़्यादा करने का मन किसी का भी नहीं करता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ रफली चॉप्ड अनियंस। अनियंस के लच्छों को मैंने अलग नहीं किया है। जब हम आगे का प्रोसेस करेंगे तो उसमें लच्छे खुद ब खुद अलग हो जाएँगे। फिर मैं रफली चॉप्ड टमाटर इसमें डाल रही हूँ। मैंने एक बिग साइज़ का टमाटो यूज़ किया है और कोरिएंडर लीव्स हैं, इन्हें मैंने फाइनली चॉप किया था। इसके बाद मैं ले रही हूँ छः से सात कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा, इन्हें भी मैं कूट लूँगी। खलबट्टे पे कूटे हुए मसालों का टेस्ट अच्छा आता है। मुझे इनफैक्ट ये मिक्सी में किए गए बनाए मतलब ग्राइंड करके जो पेस्ट बनाते हैं उससे ज़्यादा अच्छा मुझे खलबट्टे वाला लगता है। तो मैं ज़्यादातर अपने वेजिटेबल्स में या जो भी मैं बनाती हूँ उसमें खलबट्टे वाला ही यूज़ करने का कोशिश करती हूँ। तो मैंने डाल दिया है अदरक लहसुन के पेस्ट को। फिर मैंने यहाँ पर three fourth fourth cup three fourth cup डाला है कर्ड। अगर आप खट्टा कम खाते हैं तो दही का जो पोर्शन है उसे कम कर दीजिएगा। फिर मैंने यहाँ पर डाला है दो टेबलस्पून बेसन। बेसन डालने से इस रेसिपी का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। फिर मैंने डाला है one teaspoon turmeric powder, half teaspoon cumin powder, half teaspoon coriander powder and one teaspoon of Kitchen King masala और वन टीस्पून आमचूर पाउडर। मैं आज की रेसिपी खट्टा खट्टा बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर भी यूज़ किया है। अगर आप बहुत ज़्यादा सार टेस्ट नहीं खाना चाहते हैं, ज़्यादा खट्टा नहीं खाना चाहते हैं तो आमचूर पाउडर को स्किप भी कर सकते हैं। फिर मैंने डाला है एक टेबलस्पून के करीब मस्टर्ड ऑयल और सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट।
अब मैं इसे मैरिनेट करूँगी। हमें इसे चार से पाँच मिनट तक इस तरीके से स्पैचुला या किसी भी चम्मच का हेल्प लेके इसे मिक्स करना है। ठंड है तो हाथ ना ही लगाएँ तो अच्छा है। हमारे इधर तो भाई बहुत ठंड है, पानी को टच करने का मन नहीं करता है, चाहे वो गर्म पानी हो या ठंडा पानी। तो इसे हमें चार से पाँच मिनट तक इसी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो मेरा मैरिनेशन हो चुका है। अब इस तरीके से मैरिनेशन जब मैंने किया है ना तो अपने आप प्याज के लच्छे खुल गए हैं। इसीलिए मैंने पहले इस अलग से प्याज के लच्छों को नहीं खोला था। मैंने यहाँ पर कढ़ाई लिया है, यहाँ पर मैं डाल रही हूँ घी और रिफाइंड ऑयल दोनों को मिक्स करके। तो total one and half tablespoon के करीब मैंने यहाँ पर यूज़ किया है घी और ऑयल। फिर डाला है एक बड़ा तेज पत्ता और ढेर सारा जीरा, क्योंकि जीरा राइस बनने वाला है तो ज़ीरा तो चाहिए ही। अब ज़ीरा डालने के बाद मैंने इसे क्रैकल होने के लिए दिया है, ये अच्छे से क्रैकल हो गया है। अब चावल का पानी निकाल कर मैंने चावल को कढ़ाई में दिया है। थोड़ा सा पानी है, लेकिन इसे हम 30 सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे इस तरीके से हल्के हाथों से, तो पानी अपने आप सूख जाएगा। जीरा राइस में आप जितना चावल यूज़ करेंगे, जितना चावल आप यूज़ करेंगे, उसका डबल आपको पानी यूज़ करना है। मतलब एक कप चावल के लिए दो कप पानी या आधे कप चावल के लिए एक कप पानी, वन is to to का रेशियो रहता है। तो मैंने यहाँ पर एक कप चावल लिया था तो मैंने दो कप पानी डाल दिया है। अब चावल और पानी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। लेकिन आप स्पैचुला को हल्के हाथों से चलाएं, बहुत ज़्यादा तेज़ तरार हाथों से या फिर बहुत ज़्यादा प्रेशर के साथ ना चलाएं। इसके बाद हम डाल रहे हैं सॉल्ट। सॉल्ट हम थोड़ा सा कम करके ही डालेंगे क्योंकि हम सब्ज़ी के साथ राइस को खाएंगे, तो इसमें अगर बहुत ज़्यादा सॉल्ट हो जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा खाने में। इसलिए मैंने सॉल्ट का जो सॉल्ट का जो क्वांटिटी है उसे थोड़ा सा कम ही यूज़ किया है। अब मैंने यहाँ पर गैस को सिम पे करके एकदम लोएस्ट फ्लेम पे करके ढक्कन लगा के छोड़ दिया है। फिर इधर ले लिया एक फ्राई पैन, वहाँ डाला है मस्टर्ड ऑयल और मैं प्याज डाल रही हूँ इसके अंदर। प्याज को मैंने लंबे लंबे शेप में काटा है, लेकिन ये भी रफली चॉप्ड है। इसके बाद प्याज को 30 सेकंड या एक मिनट तक फ्राई करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा जीरा डाल रही हूँ, हाफ टी स्पून के करीब। अगर गोटा जीरा अगर आप चाहें तो डालें, अदरवाइज़ स्किप कर दें। तो मैंने यहाँ पर जीरा डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ पनीर। पनीर को मैंने लंबे लंबे शेप्स में काटे हैं। अब मैं यहाँ पर पनीर और प्याज को फ्राई करूँगी। ये कुछ हद तक भुर्जी के जैसा बनेगा, लेकिन इसमें कुछ भी मसाले नहीं पड़ेंगे, बस प्याज और पनीर। सॉरी फ्रेंड, मुझे बहुत ज़ोरों से ठंड लगी हुई है, कफ है, कोल्ड है, जिस वजह से ना मैं क्लियरली बोल नहीं पा रही हूँ। एक ही बार मैं दो दो बात को मुझे फिर से रिपीट करना पड़ रहा है। फिर मैंने यहाँ पर डाला है दो हरी मिर्च।
हल्दी का पाउडर हाफ़ टी स्पून और सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और गैस को हम सिमर पे रख के इसे फ्राई करेंगे और बहुत ज़्यादा टाइम इसे फ्राई करने में नहीं लगता है। चार से पाँच मिनट के अंदर हमारा पनीर प्याज का जो फ्राई है वो बन के तैयार हो जाएगा और मिर्च भी सॉफ्ट हो जाएँगे। तो इसी तरीके से आपको करना है। अगर आप चाहें तो आप इसमें मसाले ऐड कर पाएँगे, जैसे कि जीरा का पाउडर या मिर्च पाउडर या कसूरी मेथी आप डाल सकते हैं। लेकिन मुझे आज ये बिल्कुल प्लेन बनाना था, इसलिए मैंने ऐसा बनाया। तो मेरा बन के रेडी हो गया है, मिर्च भी सॉफ्ट हो गई है। अब मैं गैस को बंद करके इसे निकाल लूँगी। इसके बाद हम बनाएँगे मशरूम। तो मशरूम बनाने के लिए मैंने वही पैन गर्म होने के लिए दिया है और यहाँ पर टू टीस्पून ऑयल डाला है। फिर मैं कुछ खड़े मसाले इसमें डाले हैं मैंने। आपके पास जो भी खड़े मसाले हैं आप वही डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि जो मैंने डाला है वही आपको डालना है। फिर मैं यहाँ पर राइस को चेक कर रही हूँ। आप भी इस तरीके से कर सकते हैं चेक। जब आप करेंगे एक बार बहुत हल्के हाथों से, अभी थोड़ा सा पानी है तो इसलिए मैं इसे फिर से ढक के रख दूँगी। और गैस मेरा अभी भी सीम पे ही है। गैस को के फ्लेम को लोएस्ट में ही करके रखना है, हम इसे बढ़ा नहीं सकते। बढ़ा देंगे तो फिर हमारा चावल नीचे से जल जाएगा। तो यहाँ मेरा खड़ा मसाला क्रैकल हो चुका है। अब मैं इसमें मैरिनेट किए हुए वेजिटेबल्स डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पर खड़ा खड़े मसालों में हरी इलायची, लौंग, काली मिर्च, जावित्री ये सारा और थोड़ा सा जीरा ये यूज़ किया था। अब इतने ही तेल में मैं इसे पकाऊंगी। मैंने सारा वेजिटेबल इसमें डाल दिया है। इसे थोड़ा सा हम चला लेंगे इस तरीके से। और जो हम जिस कंटेनर में मैंने इसे मैरिनेट किया था उसी कंटेनर में मैं थोड़ा सा पानी डालकर कंटेनर को रिंस करके वो वाला पानी मैं इसमें डाल रही हूँ। इसके अलावा हम और कोई भी पानी इसमें नहीं डालेंगे। ये लगभग दो टेबलस्पून के करीब पानी मैंने डाला है। अब हम इसे इसी तरीके से फ्राई करते रहेंगे ढककर और गैस को, गैस के फ्लेम को लो में करके। तो देखिए इधर चावल मैं चेक कर रही हूँ कि हुआ है कि नहीं हुआ है। तो मुझे लग रहा है कि अभी एक से दो मिनट और मुझे रखने होंगे, इसीलिए मैंने फिर से इसे ढक दिया है। जीरा राइस बनाते वक्त इसे बार बार खोल के देखना बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज़ नीचे से चिपकने का बहुत डर रहता है। तो मेरी सब्ज़ी भी लगभग अब रेडी हो ही रही है, पाँच मिनट में ये भी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। और इधर मेरा राइस अब बन के तैयार हो चुका है। देखिए राइस बिल्कुल बहुत अच्छे से खिला खिला सा बना है। अब मैं इसके ऊपर धनिए के पत्ते, मतलब जो मैंने fresh coriander leaves finely chop करके रखे थे, वो मैंने डाल दिए।
और डालने के बाद मैं इसे ढक के रखूँगी दस मिनट के लिए। उसके बाद मैं इसे सर्व करूँगी। तब तक में मेरी सब्ज़ी भी बन के रेडी हो जाएगी। देखिए अब सब्ज़ी से थोड़ा थोड़ा तेल निकलने लगा है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेश क्रीम, लगभग एक टेबलस्पून के करीब। मैंने अमूल का फ्रेश क्रीम यूज़ किया है। आपके पास अगर घर में बनाया हुआ फ्रेश क्रीम है तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब क्रीम को मैं ऐसे मिक्स कर रही हूँ और मिक्स करने के बाद मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया। देखिए मैं राइस को निकाल रही हूँ। ये कितना खिला खिला बना है। चावल के दाने एक दूसरे के साथ सटे हुए नहीं हैं और ये टूटे हुए भी नहीं हैं। चावलों को बनाते वक्त अगर हम धोते वक्त भी ध्यान रखें, हल्के हाथों से धोएँ और चलाते वक्त भी हल्के हल्के हाथों से चलाएँ तो ये टूटेंगे नहीं। तो मेरे चावल तो बहुत खिले खिले बने हैं। देखने से लग रहा है कि जैसे टेस्ट इसका बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। और मेरी सब्ज़ियाँ भी बन गई हैं। अगर आप में से किसी को भी मेरी सब्ज़ी या फिर चावल बनाने का तरीका या इसका टेक्सचर देख के अच्छा लग रहा हो तो जो भी लोग मेरे चैनल पर नए हैं, जो मुझे पहली बार देख रहे हैं और जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वे लोग मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। Thank you very much everyone for your support. एक बार फिर से देख लीजिए चावल कितने खिले खिले बने हैं। Bye everyone.